Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya Silai Designs. फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोगों को पता है, हम लोगों का न्यू बैच चल रहा है बेसिक सिलाई कोर्स का। तो फ्रेंड्स, हम लोगों ने अभी तक 12 क्लास कंप्लीट कर लिया है, ये हमारी 13 क्लास है। तो आज के दिन हम लोग सीखने वाले हैं बेल्ट ब्लाउज़ की कटिंग पेपर में बहुत ही आसान तरीके से। जैसे कि मुझे पता है आप लोग सब बिगनर्स हो, तो आपको बहुत ही आसान तरीका ही बताना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखो, ये मेरा पेपर है, पूरा न्यूज़पेपर आपको ले लेना है, इस तरह से देख लो, ठीक है। दोनों पेज आपको जोड़ के ही लेना है। और यहाँ पर आपको इंची टेप की ज़रूरत पड़ेगी, कैंची की ज़रूरत पड़ेगी और यहाँ पर निशान लगाने के लिए कोई भी चीज़ ले लीजिएगा। और यहाँ पर आपको इस एक स्ट्रेट पटरी की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। अब बस यहाँ पर अब हम सारा सामान साइड में करते हैं। सबसे पहले तो पेपर को लेना है। पेपर को लेने के बाद यहाँ पर हम एक पेपर छोटा बड़ा कर देंगे। तो ये हमने यहाँ पर इसे छोटा बड़ा कर लिया, ठीक है। तो ये जो ऊपर की साइड है ना हमारा, तो ये हमारा क्या है, बैक पार्ट है। नीचे की साइड क्या है, हमारा फ्रंट पार्ट है। ये हमारा पेपर यहाँ से जुड़ा हुआ है, ठीक है। हमने इस तरह से रखा। अब रखने के बाद जो हमारा ये बैक पार्ट है, इसकी लंबाई हम कितनी लेते हैं, तो देखो ये हमारा बेल्ट वाला ब्लाउज़ है, तो क्या हुआ, सिंपल ब्लाउज़, बेल्ट वाला ब्लाउज़, बैक पार्ट हमारा पूरा सेम ही रहता है, लेकिन फ्रंट पार्ट में क्या, तो वहाँ पर हमें मार्जिन ज़्यादा लेनी होगी, लेकिन यहाँ पर हमें उतना ही लेना है। तो जितना हमें ब्लाउज़ तैयार रखना है बैक पार्ट में, उसमें से हमें डेढ़ इंच प्लस करके लेना है। एक इंच हमें यहाँ नीचे से बॉटम फोल्ड करने के लिए और हाफ इंच यहाँ ऊपर की साइड हमारा शोल्डर में सिलाई में जाएगा, ठीक है। आई होप आपको यहाँ पर इतना समझ आ गया। अब यहाँ पर हमने अपने बैक पार्ट की लंबाई तो निकाल ली, यहाँ से हमने इंची टेप रखा तो ये हमारा कितना है, बारह इंच का है। तो ये हमारा साढ़े दस इंच का ब्लाउज़ तैयार होगा। तो ये पेपर है इसलिए जितना आ रहा है उतना मैं बता रही हूँ, लेकिन आपको समझाते चल रही हूँ कि कितना प्लस करना है। अब आपको यहाँ पर ग्यारह इंच, बारह इंच जितना भी रखना है उसमें से डेढ़ इंच प्लस कर लीजिएगा बैक पार्ट में, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पर बैक पार्ट के बाद हम आते हैं अपने फ्रंट पार्ट में। तो, तो देखो ये जो नीचे की साइड है हमारा, यहाँ पर ये हमारा फ्रंट पार्ट है। तो ये हमारा बैक पार्ट कहाँ तक है, ये देखो ये यहाँ तक है। तो यहीं से हम अपने फ्रंट पार्ट की लंबाई निकालेंगे। तो इसकी लंबाई हमको कितनी लेनी है, अब हम यहाँ पर सिर्फ एक इंच प्लस करके सिंपल वाले ब्लाउज़ में ले रहे थे, लेकिन यहाँ पर हमें डेढ़ इंच पूरा प्लस करके लेना है। क्यों? क्योंकि देखो नीचे से फोल्ड करने के लिए तो हमने इसी में प्लस कर लिया है, प्लस यहाँ पर हमारा जो शोल्डर में सिलाई में जाएगा इसमें ही हमने प्लस कर लिया है, लेकिन डेढ़ इंच हमने यहाँ पर अब प्लस क्यों किया है, तो देखो यहाँ पर डेढ़ इंच जो हमने प्लस किया है तो हमारा यहाँ पर प्लेट डलेगी और जो प्लस हमारा यहाँ पर जो बेल्ट भी कट होगी और फिर उसके बाद सिलाई लगेगी, तो वहाँ पर हमें मार्जिन चाहिए होगा, तो पूरा हमें डेढ़ इंच लेना है। तो इस तरह से हमने यहाँ पर लंबाई निकाल ली, फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट की दोनों की सीख लिया, ठीक है।
अब चलो इसको हम ऐसे फोल्ड कर देंगे। तो ये जो हमारा बैक पार्ट था ये अंदर जा रहा है, फ्रंट पार्ट हमारा बाहर आ रहा है। देखो ये हमारा बैक पार्ट है तो बैक पार्ट हम इसको ऐसे फोल्ड करेंगे तो अंदर जा रहा है और फ्रंट पार्ट हमारा ऊपर आ रहा है। तो ये हमारा कितना फोल्ड में हो गया, अब चार फोल्ड में हो गया। अब हम फोल्डेड साइड को अपनी साइड को रखेंगे, ओपन साइड को उधर साइड को रखेंगे, ठीक है। अब हमने ऐसे पेपर को रख लिया। अब रखने के बाद यहाँ पर हम अपने सारे नाप डालेंगे। तो लंबाई तो हमने निकाल लिया। अब यहाँ पर हम सबसे पहले गले के लिए निशान लगाते हैं। तो गले के लिए हम यहाँ पर ढाई इंच पर निशान लगाएंगे। तो देखो अगर यहाँ पर हम नॉर्मल साइज का बना रहे हैं ब्लाउज़ तो फिर ढाई इंच लेना है। अगर जैसे आप बहुत ज़्यादा दुबली पतली लेडीज़ का बना रहे हो तो आप यहाँ पर दो इंच पर लीजिएगा, जिससे कि उनका गला उतरेगा नहीं, कभी भी नहीं उतरेगा, बिल्कुल भी गला उतरने की दिक्कत नहीं होगी और पहनने में बिल्कुल आसानी से पहन जाएगा, ठीक है। तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर अगर हम जैसे नॉर्मल साइज़ का बना रहे हैं या फिर बहुत ज़्यादा हैवी साइज़ का, तब आपको यहाँ पर ढाई इंच ही लेना है। लेकिन अगर दुबली पतली का बना रहे हो तब आपको यहाँ पर दो इंच लेना है, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पर ढाई इंच पर निशान लगा दिया। अब इसके बाद यहाँ पर इसकी लंबाई कितनी ले जाएंगे, तो आपको जितना भी गला आगे का तैयार रखना है उसमें से हाफ इंच प्लस कर लेना है। मान लीजिएगा आप यहाँ पर जैसे पाँच इंच का गला पहनना चाहते हो तो फिर हाफ इंच प्लस किया तो साढ़े पाँच इंच इसकी लंबाई लेनी है। तो आपको जितना भी गला पहनना है उसमें से हाफ इंच प्लस कर लीजिएगा। अब यहाँ पर हम हाफ इंच क्यों प्लस कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर हमारा हाफ इंच जब हम शोल्डर की साइड से जुड़ा सिलाई लगाएंगे तो हाफ इंच हमारा ऊपर की साइड उठ जाएगा ना, तो इसलिए यहाँ पर हमने क्या करा, हाफ इंच इधर से कम हो जाएगा तो हाफ इंच हमने यहाँ पर नीचे की साइड प्लस कर लिया तो हमारा पूरा बराबर आ जाएगा। तो बस यहाँ पर हम क्या करते हैं, उतनी ही लंबाई ले लेते हैं। तो मान लो हम यहाँ पर साढ़े पाँच इंच पर निशान लगा लिया, मतलब इस तरह से एक लाइन खींच लेनी है और फिर से इधर साइड को एक बॉक्स बना देंगे। अब इस बॉक्स के अंदर हाफ इंच पर ऐसे निशान लगाया और गोलाई कर लेंगे। तो ये हमारा पूरा गला कंप्लीट हो गया। अब इसके बाद यहाँ पर हम शोल्डर के लिए निशान लगाएंगे। तो शोल्डर हम यहाँ पर कपड़े के बंद भाग से, पेपर के बंद भाग से पाँच इंच पर निशान लगाएंगे। अब मान लीजिएगा यहाँ पर आप जैसे बहुत ज़्यादा बूढ़ी लेडीज़ का बना रहे हो, जैसे जिसको थोड़ा सा शोल्डर चौड़ा चाहिए, तो यहाँ पर आप हाफ इंच और प्लस कर लीजिएगा, यानी कि यहाँ से कपड़े के बंद भाग से साढ़े पाँच इंच पर निशान लगा लीजिए बस, ठीक है। अब हमने यहाँ पर जो हमने पाँच इंच पर निशान लगाया वहीं से हम नीचे की साइड आर्म होल ले जाएंगे। तो आर्म होल की ये लंबाई हम कितनी लाते हैं, तो इसको मैंने आपको बताया ही है, चार्ट एक दे दिया है पहले ही, पहले क्लास में, तो आप वहाँ से इसको आप मतलब हर एक चीज़ तो यहाँ पर नहीं बताना पॉसिबल हो सकता है, तो इसलिए मैंने आपको एक चार्ट दिया हुआ है, तो उस वाले चार्ट से आप यहाँ पर देख लेना कि किस साइज में कितना ले जाना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इस तरह से इसकी लंबाई निकाल लेते हैं। तो जो भी आपका साइज़ है उसी हिसाब से इसकी लंबाई आपको ले लेनी है। तो ये मैंने यहाँ पर साढ़े छः इंच ले लिया। अब इसके बाद इधर साइड आपको फिटिंग डालनी है, तो जो भी आपका सीने का साइज़ है उसे चार से डिवाइड करना है। मान लो यहाँ पर आपका बत्तीस साइज़ का ब्लाउज है, तो यहाँ पर आपने चार से डिवाइड किया तो कितना आएगा, आठ इंच आएगा। तो बस यहाँ पर आपको उतना ही ये इस कपड़े के बंद भाग से ले लेना है। ये हमने यहाँ पर आठ इंच तक एक लाइन खींच दी, ठीक है। देखो यहाँ से यहाँ तक हमने एक लाइन खींची।
और इसके बाद यहाँ पर हमें दो इंच प्लस करके ले लेना है मार्जिन के लिए। तो ये हमने दो इंच प्लस करके ले लिया, देख सकते हो इस तरह से, ठीक है। अब जो हमारा ये वाला बॉक्स बना हुआ है ना, यहाँ पर हमें गोलाई करनी होगी क्योंकि ये ऐसे तो कट होता नहीं है। तो हम गोलाई कैसे करेंगे, तो ये बिल्कुल सेंटर से हम डेढ़ इंच पर इस तरह से निशान लाइन खींच देंगे, ठीक है। ये हमने यहाँ पर लाइन खींचा और इसके बाद हाफ इंच अंदर की साइड खींचेंगे। तो ये हम, ये जो हाफ इंच अंदर की साइड नीचे निशान लगाया है, ये हमारा फ्रंट पार्ट में कट होगा और ये हमारा बैक पार्ट में। तो यहाँ पर दोनों निशानों से गोलाई कर लेते हैं इस तरह से फिटिंग से लेते हुए। अंदर की साइड हाफ इंच ऐसे अंदर डाउन करेंगे तो ये हो गया हमारा गोलाई आर्म होल में, ठीक है। अब इसके बाद नीचे की साइड कमर का नाप डालेंगे तो जो भी हमारा कमर का साइज है तो वो डाल देंगे। मतलब जैसे हमने यहाँ पर सीने का निकाला वैसे ही कमर निकालना है। तो जो कमर है आपका, कमर को चार से डिवाइड करना है, यहाँ पर कपड़े के बंद भाग से इस तरह से निशान लगा देना है। इसके बाद यहाँ पर भी हम दो इंच मार्जिन ले लेंगे। तो फ्रेंड्स बस अब हम क्या करेंगे, इन निशानों को इस तरह से दोनों निशानों को मिलाते हुए पहले फिटिंग वाली से लाइन खींच देना है, इसके बाद मार्जिन वाले लाइन से खींच देना है इस तरह से निशान मिलाते हुए। तो ये हमने यहाँ पर इतना कंप्लीट कर लिया है। तो इतना तो हमारा पूरा प्रोसेस कैसा रहा, जैसे हम सिंपल सा ब्लाउज़ बनाते हैं। अब यहाँ पर हम बेल्ट वाला ब्लाउज़ बना रहे हैं तो अभी हम टक्स के लिए निशान नहीं लगाएंगे, सबसे पहले बेल्ट का निशान लगाएंगे, ठीक है। तो बेल्ट के लिए हम निशान कितने पे लगाएंगे, यहाँ से अपना इंची टेप रखेंगे इस तरह से, यहाँ पर नीचे की साइड लंबाई लाएंगे। तो इसका भी मैंने आपको चार्ट दे दिया है कि किस साइज मतलब किस लम, किस जितनी लेंथ आपको ब्लाउज़ की रखनी है उस हिसाब से आपको कितने लंबाई लेना है बेल्ट की। तो यहाँ से हमने इंची टेप रखा तो बस यहाँ तक हम सबसे पहले बारह इंच पर निशान लगा लेते। तो चलो यहाँ पर मैं आपको ट्रिक के तौर पे बता देती हूँ। जैसे यहाँ से इंची टेप रखा, अगर आपका ब्लाउज जैसे बहुत ज़्यादा हाइट वाली लेडीज़ का है तो आप यहाँ पर तेरह इंच पर निशान लगाइएगा। और अगर यहाँ पर जैसे नॉर्मल साइज का है, नॉर्मल हाइट का है तो फिर यहाँ पर बारह इंच पर लगाइएगा। अगर बहुत कम हाइट है तो फिर यहाँ पर साढ़े ग्यारह इंच, ग्यारह इंच ले सकते हो, ठीक है। अब हमने जो भी पॉइंट यहाँ पर लिया हुआ है तो उसी पॉइंट से हम इधर साइड देख लेंगे कि कितना है। तो मान लो यहाँ पर देखो ये पेपर हमारा छोटा है तो इसलिए इसकी लंबाई और आती है अगर कपड़ा होता, लेकिन पेपर है तो थोड़ा कम लंबाई है आई है, ठीक है। तो यहाँ पर लगभग हमारा चार इंच साढ़े चार इंच तक लंबाई नीचे की रह जाती है बेल्ट में, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह से ये मान लो हमने दो इंच पर निशान लगाया। अब इधर साइड हम एक इंच कम कर देते हैं, तो ये हमने यहाँ पर निशान लगा दिया। अब हम इन लाइन, इन निशान को जो भी इधर निशान लिया है और इधर वाले निशान से इस तरह से एक लाइन खींच लेंगे। अब इसके बाद हाफ इंच ऊपर की साइड ऐसे ले जाएंगे और यहाँ पर हल्का सा गोलाई कर लेंगे। ये हमने यहाँ पर अपने बेल्ट पे गोलाई कर लिया है। कैसे गोलाई करना है देखो, यहाँ से ऐसे लाना है, इस तरह से हल्का सा गोलाई करते हुए ऐसे आना है। ऊपर की साइड यहाँ पर हाफ इंच ऊपर की साइड लाते हुए, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारी बेल्ट भी कंप्लीट हो गई। अब यहाँ पर सबसे पहले हम टक्स के लिए निशान डालेंगे। तो टक्स के लिए हम यहाँ से यहाँ तक, तो हमने आर्म होल और टक्स का चार्ट जो है एक ही वीडियो में शेयर किया है, आप लोगों ने नोट भी कर लिया है, ठीक है।
तो उसी हिसाब से आपको यहाँ पर टक्स के लिए निशान डाल देना है। तो ये हमने यहाँ पर नौ इंच पर निशान डाला। अब इसी निशान से हम डेढ़ इंच छोड़ते हुए टक्स के लिए निशान डालेंगे। एक टक्स ये हो गया, एक टक्स हम नीचे की साइड डालेंगे तो ये भी हम डेढ़ इंच छोड़ते हुए निशान डालेंगे। अब इसके बाद एक टक्स हम इधर साइड डालेंगे तो ये भी हम डेढ़ इंच छोड़ते हुए निशान डालेंगे। और एक टक्स हम यहाँ पर आर्म होल साइड डालेंगे तो ये भी हम डेढ़ इंच छोड़ते हुए टक्स डालेंगे। तो देखो इस तरह से ये हमारे चार टक्स कंप्लीट हो गए हैं, ठीक है। तो चारों टक्स हमने कंप्लीट कर लिया, बेल्ट भी कंप्लीट कर ली, सारी फिटिंग कंप्लीट कर ली। अब अगर आपका यहाँ पर जैसे ब्लाउज़ उतरने की समस्या होती है किसी किसी के ब्लाउज़ में, तो फिर आपको यहाँ पर क्या करना है, हल्का सा इधर गले की साइड ऐसे हल्का सा डाउन करते हुए कट करना है जब कटिंग करोगे, ठीक है, जिससे आपका गला कभी भी उतरेगा नहीं। अब चलो हम इसकी पूरी कटिंग कर लेते हैं ऐसे ही, तो इसे हम कट कर लेते हैं। देखो फ्रेंड्स इस तरह से ये हमने यहाँ पर कटिंग कंप्लीट कर ली है। अब ये जो हमारा यहाँ से गले के पास से कपड़ा निकला हुआ है ना, यहाँ से हम अपनी हुक पट्टी आई पट्टी निकाल लेते हैं। तो देखो इस तरह से ये हमारा कपड़ा रहता है, तो यहाँ से बीच से कट कर देंगे, साइड साइड से थोड़ा सा कट कर देंगे जिससे कि ये गोलाई जो है बराबर हो जाएगी। यहाँ पर हमें दो पट्टियाँ मिल जाएंगी, एक हुक पट्टी हो जाएगी, एक आई पट्टी हो जाएगी। तो मैं आपको यहाँ पर बता रही हूँ जिससे कि आपको कन्फ्यूजन ना हो कि कहाँ से कपड़ा कैसे निकालना होता है। तो जब हम कपड़े में कटिंग करेंगे तो हुक पट्टी आई पट्टी यहीं से निकाल लेंगे। अब यहाँ पर हम स्लीव्स कहाँ से निकालते हैं, तो स्लीव्स हम यहाँ साइड से जो हमारा कपड़ा बचता है यहाँ से निकालते हैं। तो यहाँ पर हमारा थोड़ा सा कपड़ा पेपर आया हुआ है क्योंकि ये पेपर है। जब हम ब्लाउज़ में कटिंग करते हैं तो वो हमारा अस्सी सेंटीमीटर पे कपड़ा होता है, ठीक है, तो उतना पेपर तो नहीं था। तो अब हमने क्या कर, ये हमारा इतना चौड़ाई में आता तो यहाँ से हम पूरी क्या करते, स्लीव्स निकाल लेते, ठीक है। तो जब हम कपड़े में अभी कल की वीडियो में, कल वाली क्लास में कपड़े में कटिंग करके दिखाएंगे तब आपको अच्छे से समझ आएगा, लेकिन यहाँ पर मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो चलो इनको अब हम साइड में रख देते हैं। अब जो हमारा कपड़ा बचा हुआ है, जो पेपर है, तो इसको अब हम क्या करेंगे, ऐसे ओपन करेंगे और ये जो हमारा बैक पार्ट है इसको हम बाहर निकाल देंगे, ठीक है। तो इस तरह से ये हमने बाहर निकाल दिया। अब फ्रंट पार्ट को फिर से ऐसे रखेंगे। ऐसे रखने के बाद जो हमारा हाफ इंच अंदर की साइड डाउन है इसे हम कट कर देंगे। तो इसे हम कट कर लेते हैं। तो देखो फ्रेंड्स इस तरह से ये हमने आर्म होल पे गोलाई कर लिया है, कटिंग कर लिया है। तो ये हमारी कटिंग हो गई है। देखो हमेशा ध्यान रखना है आपको, बैक पार्ट को निकालने के बाद ही इसमें छांट लगानी है। अब यहाँ पर हमने इसकी कटिंग कर ली, इसको अब हम पूरा ओपन करेंगे। जैसे हमने इधर टक्स डाला है ना, सेम ऐसे इधर भी टक्स डालना है, बेल्ट की कटिंग करनी है। तो यहाँ पर हम इसको टक्स कैसे डालेंगे, तो इसको ना जब हम कपड़े पे कटिंग करते हैं तो चौक से निशान लगाते हैं, तो थोड़ा सा चौक को हम डार्क कर देते हैं और इधर साइड हम इसे छाप लेते हैं। तो ऐसे छापेंगे, जब चाक डार्क रहेगी तो दूसरे साइड भी हमारा छप जाता है, फिर दूसरे साइड हम इसे डार्क कर लेते हैं। लेकिन ये हमारा कागज़ है तो इसलिए छपेगा नहीं, तो मैंने आपको बता दिया बार बार लगाने का क्या मतलब है, लेकिन आप यहाँ पर सेम मेज़रमेंट लेते हुए निशान लगा सकते हो, ठीक है।
अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर बेल्ट की कटिंग कर लेते हैं। तो बेल्ट की कटिंग कैसे करेंगे, इसको ऐसे ही रखेंगे दोनों को ऐसे फोल्ड करके पूरे पेपर को, और बस यहाँ पर हम बेल्ट के लिए ऐसे कट कर लेंगे जैसे हमने यहाँ पर निशान लगाया हुआ है। तो देखो इस तरह से ये हमने यहाँ पर बेल्ट की कटिंग कर लिया है। ये हमारे फ्रंट पार्ट की कटिंग हो गई है पूरी कंप्लीट। अभी हम इसको साइड में रखते हैं। ये है हमारा बैक पार्ट। तो बैक पार्ट में अब क्या करना होता है, इसको ऐसे ही रखेंगे। अब बैक पार्ट का अगर आपको गला लेंथ में करना है, ज़्यादा बड़ा करना है, फ्रंट पार्ट का तो ज़्यादा बड़ा कर नहीं सकते, लेकिन बैक पार्ट का करना है तो अब अब यहाँ पर आप बढ़ा लीजिएगा। जितना भी आपको तैयार चाहिए उसमें से हाफ इंच प्लस करके इस तरह से लाइन खींच लीजिएगा और इधर साइड एक लाइन खींचेंगे, हाफ इंच पर ऐसे निशान लगाएंगे और गोलाई कर लेंगे। बस इसकी ऐसे ही पूरी कटिंग कर लेंगे। तो इसे हम कट कर लेते हैं। तो देखो फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमने अपने बैक पार्ट के गले पे भी गोलाई कर लिया है। अब इसके बाद यहाँ पर पेपर के बंद भाग से हम यहाँ पर अंदर की साइड चार इंच पर एक निशान लगाएंगे, ऊपर की साइड भी चार इंच ले जाएंगे। तो ये हमने यहाँ पर एक डॉट का निशान लगाया, जो कि हमें बैक पार्ट में एक डॉट डालना होता है, और एक डॉट हम इधर साइड लगाएंगे, यानी कि हमें बैक पार्ट में दो डॉट डालने होते हैं इधर। तो सेंटर से चार इंच, ऊपर की साइड भी चार इंच। तो ये हमने यहाँ पर डॉट के लिए निशान लगा दिया। तो देखो इसके लिए मेरे पास एक कमेंट्स आया हुआ था कि ये डॉट क्या होता है, चार इंच पर आपने निशान क्यों लगाया। यहाँ पर मैं आपको समझा देती हूँ। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर जैसे हम प्लेट डालते हैं ना फ्रंट पार्ट में, वैसे ही प्लेट डाल के यहाँ पर सिलाई लगाते हैं, जिससे हमारे ब्लाउज़ में अच्छी फिटिंग आती है, ठीक है। तो दोनों साइड हम यहाँ पर प्लेट डालते हैं इतने इतने में, तो चार इंच की लंबाई पे और यहाँ से चार इंच की दूरी पे एक एक प्लेट डालते हैं। I hope आपको यहाँ पर क्लियर हो गया होगा। तो ये हो गया हमारा फ्रंट, वो सॉरी बैक पार्ट। तो बैक पार्ट की भी हमने पूरी कटिंग कर ली, फ्रंट पार्ट की भी कटिंग कर ली। बाकी स्लीव्स की कटिंग करना मैंने आपको अगले मतलब आगे वाले जो हमारी पिछली क्लास निकल चुकी हैं उनमें मैंने आपको बता दिया है और उसकी थ्योरी भी लिखवा दिया है। और ये हमने यहाँ पर आज बेल्ट की कटिंग कर ली है पेपर में। I hope आप लोग भी ट्राई करोगे, कटिंग करोगे। तो फ्रेंड्स अब हम लोग अगली क्लास में देखने वाले हैं कपड़े में कटिंग प्लस बेल्ट के साथ में, जैसे हमने इसमें कटिंग किया है पूरी कटिंग फुल कटिंग करेंगे एक ही वीडियो में और सिलाई सीखेंगे उसके फिर उसके बाद, ठीक है। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन भी प्रेस कर देना जिससे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सकेगी। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।